आज हम देखेंगे insolvency of partner. One partner insolvent होगा। इंसॉल्वेंसी का मतलब क्या होता है, सबसे पहले तो यह समझना है। हिंदी है ये तो, इंसॉल्वेंट का मतलब दिवालिया, मतलब क्या होता है? जब कोई व्यक्ति अपने लाइबिलिटी को नहीं पे कर पाता, बोलते हैं आप इंसॉल्वेंट हो गए, सिंपल वर्ड है, ठीक है ना। अब लाइबिलिटी पे नहीं करने का मतलब ये नहीं है कि वो जानबूझ के पेड नहीं कर रहा, यानी उसने अपने सारे एसेट्स भी बेच दिए हैं, अपने सारे प्रॉपर्टी भी बेच दिए हैं, तब भी वो लाइबिलिटी को पे करने में कैपेबल नहीं है, तो उसको बोला जाता है वो इंसॉल्वेंट हो गया, ठीक है। पार्टनर की लाइबिलिटी की बात करूं तो अनलिमिटेड लाइबिलिटी रहता है पार्टनरशिप फर्म में। कि अगर मान लेते हैं कि मेरा क्रेडिटर एक लाख का है और एसेट्स मेरे पास सत्तर हजार का है, तो बाकी तीस हजार तो और क्रेडिटर को पेड करना है ना। तो जो क्रेडिटर को हमें और तीस हजार रुपये जो पेड करना है वो कहाँ से करेंगे? तो पार्टनर अपने घर के एसेट्स को बेचेगा और फिर लेके आएगा। पार्टनर क्या करेगा, अपने घर के एसेट्स को बेचेगा और फिर लेके आएगा। यानी पार्टनर की लाइबिलिटी सिर्फ उतनी नहीं है कि जितनी कैपिटल लगाई है। पार्टनर की लाइबिलिटी कहां तक हो गई है, कैपिटल के बाद की भी। तो यानी मैं कह सकता हूं पार्टनर की लाइबिलिटी जो होगी हमेशा अनलिमिटेड होगी। मुद्दे की बात आप समझना, हुआ क्या था, एक होता है पार्टनरशिप डीड बना लेना और एक होता है बिना डीड के काम करना। अगर विदाउट डीड की मैं बात करूं तब भी पार्टनरशिप चल सकता है और विद डीड के। डीड का मतलब होता है आपने सारी बातों को लिख लिया है, स्टार्टिंग होने से लेके क्या प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो होगा, क्या इंटरेस्ट ऑन कैपिटल होगा, सारी एग्रीमेंट कर लिया, उसे क्या बोलेंगे, डीड। हुआ ऐसे कि मान लेते हैं तीन पार्टनर है, सपोज करो एक्स, वाई और जेड, तीन पार्टनर है, ठीक है। डीड हमने बनाया नहीं, तीन पार्टनर है, डीड हमने बनाया नहीं। और यहां पे देखा जाए तो फर्म के पास जो लाइबिलिटी है, लाइबिलिटी है एक लाख रुपए का, और फर्म के पास एसेट्स की मैं बात करूं तो एसेट्स है मान लेते हैं बीस हजार रुपए का, तो it means अस्सी हजार रुपए और इंतजाम करके लाइबिलिटी को पे करना है। तो इसको हम बोलते हैं डेफिशिएंसी। इसको क्या कहते हैं हम? डेफिशिएंसी। कितने रुपए का डेफिशिएंसी आ गया यहां पे? अस्सी हजार रुपए का। और जो Z है, Z partner जो है, मान लेते हैं इसके पास कोई एसेट्स है ही नहीं, Z है जो, तो Z के पास अगर देखा मतलब अस्सी हजार रुपए का सिंपल सी बात है क्या है, डेफिशिएंसी है। और डेफिशिएंसी का मतलब आपको पता है कमी पड़ रही है। अब इस अस्सी हजार रुपए को पेमेंट करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी तीनों की है। अब ऐसा तो नहीं है डेफिशिएंसी हो रहा है तो एक्स अपने घर से सारा अपनी बिल्डिंग वगैरह बेच के अस्सी का पेमेंट करे, ऐसा भी पॉसिबल नहीं है। ऐसा भी पॉसिबल नहीं है कि वाई पेमेंट करे, और ऐसा भी पॉसिबल नहीं है कि जेड करे। यानी होना क्या चाहिए आपके हिसाब से, जो भी कमी आई है भाई फर्म बंद कर रहे हैं तो इस अस्सी हजार रुपए की पेमेंट तीनों मिलके कर दे, है ना। यानी अगर मैं अस्सी हजार या फिर मैं सपोज करो मैं यहां पे ना सिंपल सा अमाउंट ले लेता हूं दस, तो बच गए डेफिशिएंसी कितने नब्बे। कायदे के हिसाब से देखा जाए तो तीस हजार इसको, अगर ratio one is to one is to one है तो, और तीस इसको लाना चाहिए और तीस इसको लेके आना चाहिए। लेकिन मुद्दे की बात यह हुई, जेड हो गया इंसॉल्वेंट। जेड क्या हो गया? इंसॉल्वेंट हो गया। इंसॉल्वेंट का मतलब अब हमारे पास जो उम्मीद था कि तीस हजार एक्स दे दे, तीस हजार वाई दे दे और तीस हजार जेड दे दे, जो हम सोच के बैठे थे, तो ऐसे सिचुएशन में जेड तो देगा नहीं। अब सारा बर्डन किस पे आ गया? अगर हम जेड से कोशिश करें तो जेड तो देगा नहीं। अब लड़ाई स्टार्ट होगी एक्स और वाई के बीच में, मेन झगड़ा जो स्टार्ट होगा। अब एक्स बोलेगा, मान लेते हैं वाई को कि भाई वाई तू ही जेड को लाया था, तू बियर कर इसका, तेरे रेफरेंस से ही ये पार्टनर आया था तो तुझे बियर करना है। वाई बोल सकता था जब आया था तो वो कैपिटल भी लेके आया था, तब तुमने ही बोला था लाने को। यानी छोटी छोटी बातों पे, अनेक बातों पे इन दोनों के बीच में लड़ाई होगी। ये दोनों एग्री नहीं होंगे कि मैं इसका डेफिशिएंसी बियर करूंगा। एक्स बोलेगा मैं क्यों लूं उसका भाई, मैं क्यों, मेरे पास अगर मान लेते घर में प्रॉपर्टी है तो मैं लुटा दूं क्या, इसका मतलब तो ये नहीं है। लड़ाई स्टार्ट हो गई यहां पे, और यही सेम लड़ाई जो मैंने आपको समझाया है, यही लड़ाई स्टार्ट हुआ था 1903 में इंग्लैंड के अंदर, पहली बार फर्स्ट टाइम पे। अगर डीड बना लेते हैं ना ये कि भाई अगर ऐसा कोई सिचुएशन निकल के आया तो बराबर बराबर बांटना पड़ेगा, तो लड़ाई का कोई सवाल ही नहीं था, डीड नहीं है। तो यही 1903 में लड़ाई स्टार्ट हुई, और ये लड़ाई स्टार्ट होते लड़ते झगड़ते ये साधारण फर्म से ना जाके कोर्ट में पहुंच गया।
कंपनी का नाम क्या था भैया?
कंपनी नहीं है ना, पार्टनरशिप फर्म है ये तो अभी, ठीक है ना।
नहीं जो उन्नीस सौ तीन।
तो 1903 में वहां पे धीरे धीरे लड़ते झगड़ते कोर्ट में पहुंच गया इंग्लैंड में।
इंग्लैंड को इंग्लिश लॉ भी बोला जाता है हमारा। वहां पे पार्टनर था, एक था गार्नर और एक था मर्रे, दो पार्टनर था, एक गार्नर, मान के चलिए ये दो पार्टनर थे जिनकी लड़ाई कोर्ट के अंदर चली गई। एक पार्टनर इंसॉल्वेंट हो चुका था और ये दोनों पार्टनर कोर्ट के अंदर चले गए। बहुत इंपॉर्टेंट केस स्टडी है इसका, इसके ऊपर 15 नंबर का अलग से थ्योरी का पार्ट आएगा आपका कि भाई garner vs murray rule को एक्सप्लेन करिए, 15 नंबर का या 20 नंबर का थ्योरी आ जाएगा इसमें। तो इसको ध्यान से समझना है। कहानी मैंने एक्स वाई जेड भले तीन पार्टनर लिया, कहानी सेम वही किसका था, गार्ने मर्रे और एक और पार्टनर था, तीसरे पार्टनर का 1903 में। लड़ाई क्यों स्टार्ट हुआ ये पता चला आपको? लड़ाई स्टार्ट हुआ कि भाई एक पार्टनर जो इंसॉल्वेंट हो गया उसके डेफिशिएंसी को कौन बियर करेगा, लड़ाई इस बात की है। जब लड़ाई हुआ, जज के पास केस किया, जज ने अपनी सारी कानूनन किताबें पलटी, देखा तो वहां पे जज ने देखा कि ऐसा तो कोई प्रोविजन बनाया ही नहीं है पार्टनरशिप एक्ट में कि अगर ऐसा सिचुएशन हो तो इसको निपटा कैसे जाए। जब कभी लॉ में ऐसे वर्डिक्ट नहीं मिलते ना कि कानून में ये वर्ड ही नहीं लिखा तो इससे निपटा कैसे जाए, तो जज फिर अपना जजमेंट देते हैं। फिर क्या होता है, जजमेंट। और एक बार किसी भी कंट्री में ये जजमेंट आ जाए ना तो उसी कंट्री को बेस मान के सारी कंट्री उसको फॉलो करना स्टार्ट कर देती है। तो वहां के जो जस्टिस थे, जज थे जो, उन्होंने जजमेंट दिया। जजमेंट के साथ साथ बहुत सारे पॉइंट्स को और डाले उसके अंदर कि आगे से अगर ऐसा होता है तो क्या-क्या होना चाहिए। उनका जजमेंट ये आया फाइनली कि जो भी इंसॉल्वेंसी पार्टनर है, ना तो हम एक्स के ऊपर यानी ना तो हम गार्नियर के ऊपर पूरा बर्डन डालने वाले हैं डेफिशिएंसी का, और ना ही मर्रे के ऊपर डालने वाले हैं, और ऐसा भी नहीं है कि इन दोनों को हम बराबर बराबर दे दें। मे बी पॉसिबिलिटी है कि भाई इसके पास ज्यादा पैसे हैं तो इसका मतलब नहीं है कि इससे ज्यादा ले लें या बराबर बराबर बांट दें हम, ये भी दिक्कत थी। तो जज का जो जजमेंट होता है वो जजमेंट बड़ा ही सोच समझ के दिया जाता है, सारे पॉइंट्स को देख के कि किसी के साथ ऐसा ना हो कि लगे कि हमारे साथ इन्होंने बाइज्ड अनबाइज्ड नहीं है, बाइज्ड किया इन्होंने, यानी कि हमारे साथ जास्ती किया हुआ इन्होंने। तो जज ने बोला कि भाई तुम्हारा प्रॉफिट शेयरिंग रेशो कुछ भी हो सकता है, मैटर नहीं है, लेकिन लॉजिकली देखा जाए तो जिस रेशो में आप दोनों को ही बियर करना है, लेकिन पीएसआर का कोई मतलब नहीं है, इसके डेफिशिएंसी को आप दोनों को बियर करना है, और वो भी किस रेशो में उन्होंने डिसीजन लिया, कैपिटल रेशो में। यानी अगर कैपिटल भले ही रेशो मेरा one is to one is to one है, इसने अगर 5 लाख लगाया और इसने 4 लाख लगाया है तो रेशो निकल के आएगा फाइव इस टू फोर में बियर करना होगा। पहला जजमेंट ये ढूंढे हम, सारी जजमेंट सुनते जाना, वो सारी चीजें आपको बताना है। पहला जजमेंट के जो भी डेफिशिएंसी, डेफिशिएंसी समझ पा रहे हो क्या होता है? जो पार्टनर पैसे नहीं दे पा रहा, जितना कम पड़ रहा है उसका, उसको डेफिशिएंसी बोलते हैं। तो बोला गया कोई भी डेफिशिएंसी अगर अराइज होगा तो उसे रिमेनिंग पार्टनर देंगे, और वो भी किस रेशो में? कैपिटल रेशो में। पहला पॉइंट कैपिटल रेशो। उसके बाद और क्लियरिटी दिया उन्होंने कैपिटल रेशो का मतलब। तो बोला गया कैपिटल दो प्रकार के हो सकते हैं, या तो हो सकता है फिक्स्ड या हो सकता है फ्लक्चुएशन, क्योंकि वो सारी बातों का ऐसे नहीं बोलेंगे कैपिटल रेशो में जाओ जाओ हो गया, क्योंकि वो लीडिंग केस आगे भी तो फॉलो होगा। तो बोला गया दो तरीके का कैपिटल हो सकता है, या तो हो सकता है फिक्स या फ्लक्चुएशन। तो अगर फिक्स कैपिटल है तो ओनली कैपिटल को कंसीडर किया जाए, यानी कैपिटल के लिए इन्होंने क्या डिफाइन किया है कि जी अगर कैपिटल की बात करें तो कैपिटल दो तरीके का हो सकता है। कौन कौन से दो तरीके का मैंने बताया? मैंने क्या जज ने बताया था, एक बताया हो सकता है कौन सा हो, फिक्स्ड हो, दूसरा हो सकता है फ्लक्चुएशन। अब सर फिक्स और फ्लक्चुएशन बारहवीं क्लास में बड़े पढ़ते हैं। फिक्स का मतलब कैपिटल में बदलाव नहीं होता और फ्लक्चुएशन का मतलब है जो कैपिटल बदल जाता है। फिक्स के अंदर दो अकाउंट से काम चलाते हैं, एक होता है करंट अकाउंट और एक कैपिटल अकाउंट होता है। सुने सुना हुआ है वही बहुत है, पूरा जो करेंगे यहां करेंगे। फ्लक्चुएशन में कैपिटल में ही सारा काम करते हैं। तो बोला गया अगर फिक्स हुआ उसका कैपिटल तो कैपिटल रेशो का मतलब होगा ओनली कैपिटल, और इसमें कुछ भी ना जोड़ा जाए, बिल्कुल प्योर कैपिटल होना चाहिए, इसमें कुछ ना जोड़ा जाए, ना प्रॉफिट जोड़ा जाए, ना रिजर्व जोड़ा जाए, ना लॉसेस माइनस किया जाए, कुछ नहीं। दूसरी साइड बोला अगर फ्लक्चुएशन हुआ तो हम कैपिटल का मतलब होगा capital plus reserve plus profit and loss का क्रेडिट बैलेंस हो चाहे डेबिट बैलेंस हो, माइनस प्लस हो जाएगा वो, है ना, मैं डेबिट लिख नहीं रहा, प्लस वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व, यानी एनी काइंड ऑफ जो बैलेंस शीट से आइटम निकल के पार्टनर्स कैपिटल में डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है, वेदर डेबिट में क्रेडिट में, उन सभी को जोड़ घटा के जो हमारा कैपिटल बनेगा दोनों का, दोनों का जोड़ना और दोनों को रखना, वो कैपिटल रेशियो बनेगा। समझ में आई बात आपको यहां? हाँ, रिवैल्यूएशन के प्रॉफिट की बात नहीं बोली अभी, क्योंकि रिवैल्यूएशन सबसे बाद, रिवैल्यूएशन मैंने बोल दिया, रियलाइजेशन, रियलाइजेशन की बात नहीं, जो कि बैलेंस शीट से ट्रांसफर हो रहा है। तो यहां पे ये बोला, तो पहला जजमेंट दिया कि कैपिटल रेशियो में होगा, फिर उन्होंने एक्सप्लेन किया कि कैपिटल रेशियो का मतलब क्या होगा, या तो कैपिटल हो सकता है फिक्स या हो सकता है फ्लक्चुएशन।
तीसरी बात उन्होंने इंपॉर्टेंट बताई कि भाई उसी पार्टनर को बियर करना है रियलाइज डेफिशिएंसी जिस पार्टनर का कैपिटल ऑलरेडी क्रेडिट है। उन्होंने बोला ध्यान से सुनना, कैपिटल क्रेडिट है, करंट अकाउंट का बैलेंस कुछ भी वो मैटर नहीं करता, क्या होना चाहिए? कैपिटल क्रेडिट। यानी अगर मान लिया जाए, उनका कहना क्या था, मैं उनके मतलब समझाना चाहता हूं आपको कि जैसे सपोज करो पार्टनर एक्स वाई जेड और ए है और यहां जेड इंसॉल्वेंट हो गया, इसका कैपिटल 2 लाख रुपए है, इसका कैपिटल 3 लाख है और इसका कैपिटल 1 लाख बट डेबिट है, डेफिशिएंसी निकल के आ रहा है 1 लाख रुपए, तो वैसे कायदे से या फिर 90,000 रुपए डेफिशिएंसी निकल के आ रहा है तो या 1 लाख जो भी कायदे से तो चारों को देना चाहिए डेफिशिएंसी, बट ये क्या हो गया, इंसॉल्वेंट हो गया है, तो इससे तो लेंगे नहीं। अब बर्डन किस पे शिफ्ट होगा, 3 पे। इस पे थोड़ा बर्डन और दिया तो बेचारा ये भी मर जाएगा, पहले ही ये डेबिट है, पहले ही नेगेटिव में है, तुम इसका भी बोझ इस पे डालोगे तो पता चला ये इंसॉल्वेंट हो गया, अब इसका भी तुम दोनों देख लो। यही होगी ना कहानी कि भाई अब इसका तो इलाज कर नहीं पा रहे, ये बीमार पहले ही है, इसको और तुम बर्डन डाल के बीमार कर दो तो पता चला तुमको इसका भी इलाज करना पड़ जाएगा। तो बोला गया लॉ के अंदर अगर किसी पार्टनर का कैपिटल डेबिट हुआ, कैपिटल, तो उसको डेफिशिएंसी बियर नहीं करना, तब तुम ही दोनों को समस्या का समाधान करना, नहीं तो तुम दोनों मुसीबत में पड़ सकते हो। तीसरी बात ये बोली उन्होंने। पहली बात किसमें बटेगा, कैपिटल रेशो में। दूसरी बात कैपिटल को समझाया कि कैपिटल रेशो क्या होता है। तीसरा, उस पार्टनर के ऊपर बर्डन नहीं दिया जाएगा जिसका कैपिटल डेबिट हो, है ना। इसके बाद साथ के साथ बोला कि भाई रियलाइजेशन का जो लॉस होता है, अब जब हम डेफिशिएंसी की बात कर रहे हैं तो साथ के साथ रियलाइजेशन के लॉस की भी चर्चा की गई। बोला गया जो भी रियलाइजेशन का लॉस होगा सॉल्वेंट पार्टनर घर से कैश में लेके आएगा, ये भी बोला गया। सॉल्वेंट पार्टनर क्या करेगा, घर से कैश में लेके आएगा। यानी सिंपल सी बात है, मान लेते हैं रियलाइजेशन अकाउंट आप सभी ने देखा है, रियलाइजेशन अकाउंट में से लॉस निकल के आता है, तो लॉस निकल के आएगा तो जो भी लॉस होगा वो लॉस कहां लिखते हैं, पार्टनर्स कैपिटल में। थोड़ा सा मुझे याद दिलाओ आप, कहां लिखते हैं पार्टनर्स कैपिटल में रियलाइजेशन लॉस? टू साइड में रियलाइजेशन लॉस लिख देते हैं, एक्स वाई जेड जो भी है तीनों में बढ़ जाता है। इस लॉस को वो कैश में लेके आएगा, तो कैश में जब लेके आएगा तो उसका कैपिटल बढ़ना चाहिए, तो बाय साइड में वो क्या करेगा, कैश के नाम से डाल देगा, ठीक है ना। कौन लेके आएगा, जज ने यह भी क्लियरिटी दिया कि जो पार्टनर सॉल्वेंट है और उसका कैपिटल पॉजिटिव है वही लेके आएगा इस लॉस को। फिर क्वेश्चन आया सर कौन से सिचुएशन में लाएगा, फिक्स कैपिटल हो या फ्लक्चुएट? जज ने बोला जब कैपिटल फ्लक्चुएट होगा तभी वो कैश में लेके आएगा, अगर फिक्स है तो रियलाइजेशन लॉस को लाने की कोई आवश्यकता नहीं है। फिर भी आपको लगता है कि लाना चाहिए तो ले आइए आप, ठीक है ना? तो क्या क्या पॉइंट्स आ गए, आप पॉइंट दिमाग में रखना। और ये जितने भी मैं बातें बोल रहा हूं ना, तो बीकॉम के स्टूडेंट के लिए स्पेशली हाईली इंपॉर्टेंट। टेन ईयर उठा के देखना, और इनफैक्ट चाहे ओबी एग्जाम हो कोई भी एग्जाम हो, पूछा जरूर गया पंद्रह नंबर में क्वेश्चन ये। और जो मैं यहां पे बता रहा हूं यही बातें आपको लिखना है। तो ये कौन सा फैसला था इंग्लैंड का, गार्नियर वर्सेस murray rule का। और वहां पे बताया गया जज का जजमेंटल क्या था कि भाई जो भी डेफिशिएंसी अराइज होगा ड्यू टू इंसॉल्वेंट, कौन बियर करेगा, सॉल्वेंट पार्टनर बियर करेगा, जिसका कैपिटल क्रेडिट होगा, लॉस को कैश में लाएगा in case of fluctuation. Fix capital में सिर्फ कैपिटल को ही कैपिटल रेशियो में होगा, और फ्लक्चुएशन में ये, और बियर जो होगा वो किस रेशियो में होगा, कैपिटल रेशियो में। अगर मोटे मोटे बात की मैं बात करूं तो सबसे पहला बात उन्होंने कहा किसमें बटेगा, कैपिटल रेशियो। उसके बाद एक्सप्लेन करा फिक्स के केस में क्या होगा और फ्लक्चुएशन है क्या होगा। नंबर तीसरा एक्सप्लेन करा जिसका कैपिटल क्या होगा, ओनली पॉजिटिव बोल लो या फिर क्रेडिट बोल लो। चौथा पॉइंट बोला लॉस को भी लेके आना पड़ेगा, किसमें, इन कैश में, और किस केस में, जब फ्लक्चुएशन कैपिटल होगा तो लाने। चार बातें बताई उसने, वो चार जजमेंट देके उन्होंने खत्म किया और इन दोनों का लड़ाई झगड़ा खत्म हुआ। उस दिन के बाद से अगर हिंदुस्तान में भी कभी भी ऐसा कोई केस नजर आता है ना, जज के पास केस गया, तो आप सबने तो पढ़ रखा है, आपको तो पता है भाई तेरे साथ क्या होना है। लेकिन अगर पार्टनर अकाउंटेंट नहीं है, अकाउंट्स फील्ड का नहीं है, वो तो लड़ेंगे ही, उन्हें क्या पता इंग्लैंड में क्या हुआ था। वो लड़ते लड़ते पहुंचेंगे जज के पास, तो फिर जज फैसला क्या सुनाएगा। उन्नीस सौ तीन में भी ऐसा एक केस आया था इंग्लैंड में, उसी केस को बेस मानते हुए आपका इस तरीके से जो भी डिस्प्यूट है उसको सुलझाया जाएगा। लेकिन अगर पार्टनर से पहले से डीड बना रखा है फिर भी लड़ रहे हैं, तो लड़ने का पहली बात तो सवाल होता ही नहीं, क्योंकि पहले ही आपने क्या बना रखा है, डीड। तो लड़ाई क्यों कर रहे हो भाई, डीड बना रखा है तुमने, एग्रीमेंट कर रखा है, तो लड़ाई कर रहे हो तो यानी तुम दंगा फसाद कर रहे हो, कोई फायदा नहीं है उसका। और हां, अगर आपके डीड नहीं है तो हम आपका सपोर्ट करेंगे, और उस केस में ये वाला पॉइंट अराइज होगा। पहला पॉइंट था क्या, इंसॉल्वेंट। कितने पार्टनर इंसॉल्वेंट की बात कर रहे हैं, सबको छोड़ के एक भी हो सकता है और दो भी। अगर दो हो गया तो बचे हुए सॉल्वेंट पार्टनर कॉन्सेप्ट निकल के आता है। एक हो दो हो, लेकिन सब नहीं होना चाहिए, सब होगा ना तो उसका अलग कॉन्सेप्ट बनाया गया, उसके लिए कोई केस नहीं है। तो हमारा जो कॉन्सेप्ट था गार्नियर वर्सेस murray rule का कॉन्सेप्ट था। ये मुझे लगता है कि आपको थोड़ी बहुत कहानी समझ में आई होगी। अभी तो हमने इसका प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन किया ही नहीं है कि अकाउंटिंग में कैसे करेंगे डेफिशिएंसी को, वो नहीं देखा, सिर्फ क्या देखा है थ्योरी का पार्ट। इसलिए थ्योरी का पार्ट मुझे समझाना जरूरी था क्योंकि एग्जाम में अलग से क्वेश्चन पूछा जाता है कि explain Garnier versus Murray rule, बस इतना ही बोलेगा क्वेश्चन पंद्रह नंबर का।